पुश्पा हुआ दिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बरसाई गोलियां पता चला है कि पुश्पा गंबे रूप से शेशर्चलम के जंगलों में पुश्पा को धूडने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट देप्लॉई की भावरा पेट की पहाड़ियों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शोड़ पर मिले आठ गोलियों के निशान पुलिस के हाथों मुश्पा की हत्या निशान जिन पर भरोसा करते हैं उनसे दुखा खाना क्या होता है मुझे पता है इसे छोड़ के गलती कर दिया आठ गोलिया लगी है किसी भी इंसान का बच पना नामुम्किन है पुलिस की पुश्पा को मारने की एक साज इसकी सब भस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह का माधा था बल तुमा लम हाईत्यय का पुश्पन ने उनक पैसों का क्या किया लौडी छुपा कर क्या पोलिस हमें गुम्रा कर रही है आखिर पुष्पा फवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है पुष्पा की एक महीने के बाद भी दंगे जा रही है कई इलाकों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है कुछ लोगों का मानना है कि पुष्पा अब जिन्दा नहीं है मेरे बेटी का हार्ड ओप्रिशन हुआ, उसका पैसा पुष्पा नहीं दिया बगहताई, अब ये ठीक है बेटी के शादी पुष्पा नहीं करवाई पदाए, पुष्पा नहीं हमार लिए घर बनवाई अरे, वो आमगरीबू को खाना खिलाता था मेरे पुष्पा नहीं हमार डाखड़ा, मेरे भूष्पा नहीं है काट देने का तहाँ से उसे इस्टकी पच्छानी पड़े गी वो जब इधर था तब तरी फड़ गई थी जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्वलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है ये कैमरा जो शेडों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते ही अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछेले तो समझो पुष्पा आया है पुष्पा का कुछ रही हुआ पुष्पा सिंदा है नाना अब रूल पुष्पा का